में अरफात कास्मानी और आप देख रहे हैं तुडेज वॉइज निउज मजदूर की बॉड़ी में आइरन रोड गुशा काम करते हुए बदलापूर की एक कंस्ट्रक्शन साइट में सीसी टीवी कैमेरा इंस्टॉल करते हुए लेबर की बॉड़ी में आइरन रोड गुश गया बताया जा रहा है कि कंस्ट्रक्शन साइट के आठवे माले से ये आइरन रोड गिरा जबके वो मजदूर सीसी टीवी कैमेरा का काम कर रहा था पोटो में आप देख सकते हैं किस तरीके से मजदूर की बॉड़ी में आइरन रोड गुशा हुआ है मजदूर का नाम था सत्यप्रकाश तिवारी जो के 26 साल का है तिवारी की कंडिशन अभी स्टेबल है सीनियर पुलिस इंस्पेक्टर अनिल पड़वल का ये कहना है कि ये इंसिडेंट ठाने कर पलेस्यो हाउजिंग प्रोजेक का है आज से के फोरण बात तिवारी को नजदी की हॉस्पिटल में ले जाया गया जहां उसकी जान बच गई अभी तिवारी की कंडिशन सही है अब तक इस मामले में किसी तरह का कोई केस रेजिस्टर नहीं हो पाया है पर पुलिस का कहना है कि आगे की जाच की जाएगी और जल्द इसके उपर कोई एक्शन लिया जाएगा यह थी हमारी आज की नियूस आगे की नियूस के लिए जुड़े रहें देखते रहें टुड़ेज वॉइस नियूस